सीलल कसम में जब से रिशी ने तनूजा को देखा रहा है उसे तनू की याद सताने लगी है हमने आपको बताया था कि तनूजा का हाव भाव सब कुछ तनू जैसा है ऐसे में रिशी चाह कर भी तनूजा से खुद को दूर नहीं रख़ा रहा है चलिए खैर आपको देते हैं शो के आगे की अपडेट हमें आपको बताया था कि तनूजा जो तनू है उसे अपना पिशला जनम याद आ चुका है और वो पहचान गई है अपने प्यार याने रिशी को जी हाँ बस वो उस दिन का इंतिजार करें जब खुद रिशी उसे तनू के रूप में स्युकारेगा खर एक तरफ चल रहा है रिशी की लाइफ में तनूजा की अटेंशन वहीं दूसरी तरफ रिशी की फैमिली चाहती है कि उनका बेटा जल से जल शादी कर ले और रिशी भी कुछ ऐसा ही चाहता है दिल से लेक दिन रिशी अपनी परिवार वालों के साथ बैट के डिनर कर रहा होगा और तभी उसके परिवार के सदे से कहेंगे कि वो जल से जल शादी कर ले ऐसे में रिशी सबको ये जवाब देता है कि वो अपनी जिन्दिगी में तनू के अलावा किसी और को जगन ही दे सकता पर आगे ही जैसे ही रिशी की फैमली को पता चलेगा कि तनू जाही तनू है सभी मिलकर खुद रिशी को शादी के लिए फोर्स करेंगे और आखिरकार रिशी भी तो यही जाता था यानि आने वाले अबिसोर्ड में आप देखेंगे तनू जा यानि तनू और रिशी की शादी इस शो से जुड़ी और सारी अपडेट जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस